अयोध्या में आज विश्व हिंदू परिषद की तरफ से धर्म सभा का आयोजन किया गया था। लाखों की संख्या में राम भक्त शामिल हुए। धर्म सभा हो गई और राम भक्त अपने अपने गंतव्य के लिए अयोध्या से रवाना भी हो गए हैं। लेकिन जो 1990 के दशक का राम मंदिर आंदोलन था, वह नज़ारा आज नहीं देखने को मिला। राम मंदिर आंदोलन के समय प्रमुख रूप से अगुवाई करने वाले पूर्व राज्यसभा सांसद विनय कटियार जी हमारे साथ हैं। हम उनसे बात करेंगे कि क्या अंतर अभी तक उनको समझ में आया या वो क्या कहना चाहते हैं। कटियार जी, ईटीवी से बात करने के लिए धन्यवाद। क्या पूरा माहौल आपको समझ में आया तब से लेकर अब तक?
बड़े दिनों के बाद इतनी बड़ी संख्या आना, ये आप में एक चमत्कार है, अद्भुत घटना है। मैं ऐसा समझता हूँ कि जो नौजवान है, अब सोशल मीडिया, बाकी मीडिया, वो जो देख रहा है, उसको एहसास हुआ होगा कि राम जन्मभूमि आंदोलन ये नए सिरे से छेड़ा जाए। तो सच बात तो ये है, कानून बना करके या अध्यादेश बनाकर अगर मंदिर का निर्माण नहीं होता है तो नौजवान संत समाज ये आक्रोशित हो रहा है। उसको ये नहीं मालूम है कि कांग्रेस क्या कर रही है।
हाँ, बिल्कुल।
कपिल सिब्बल ने उसने वहाँ विरोध किया कोर्ट में और कहा कि चुनाव के बाद इस केस को देखा जाए, जबकि एक आतंकवादी को फांसी दी जाती है बारह बजे रात के खोल करके अदालत को और उसकी सुनवाई की जाती है और राम जन्मभूमि बता दिया जाता है ये महत्वहीन है। और अगर ये सब मंदिर निर्माण की तिथि वगैरह तय नहीं की तो मैं मुसलमान बंधुओं से भी निवेदन करना चाहता हूँ कि आप हमारे मंदिर के निर्माण में सहभागी सहभागी बनो, सहयोग करो, क्योंकि खुदाई में सब कुछ राम की जन्मभूमि का ही साक्ष्य मिले हैं और वो सबके सामने है। कोई ऐसा नहीं है कि लुकी छिपी का ये काम हो, सबके सामने है। नहीं अगर दी तो फिर हमारे कदम काशी की ओर बढ़ेंगे, फिर मैं, फिर मेरे कदम मथुरा की तरफ बढ़ेंगे, फिर हमारे कदम दिल्ली की ओर जाएंगे, जामा मस्जिद पर जाएंगे जो जमुना देवी का मंदिर है, फिर ताजमहल पर जाएगा, ये तेजोमय मंदिर है हमारा।
वैसे आपने कहा
ऐसे बहुत सारे स्थान हैं जौनपुर में हमारे हैं, छोटे बड़े मिला करके चालीस हज़ार ऐसे स्थान हैं देश के अंदर जहाँ पर बलात् हमारे मंदिरों को तोड़ा गया, उनको अपमानित किया गया, कब्जा किया गया। तो फिर नहीं होगा तो क्या करें, हर बार हम अयोध्या बुलाते रहे क्या? तो फिर हम कहेंगे भाई जहाँ मौका पाते हो हनुमान चालीसा का पाठ करो, लेकिन अभी नहीं।
अभी तो समय है, हम तो चाहते हैं कि भाई सब शांति से निपटें, लेकिन शांति से हमको अगर आप दोगे नहीं तो हमको ताकत दिखानी पड़ेगी, हमको भी कुछ काम करना पड़ेगा।
जी।
आराध्य देव हमारे टाट में रहें, हम सब लोग ठाट में रहें, ये कैसे काम चलेगा? और देखेंगे, और लोकसभा के अंदर जो बिल आएगा या राज्यसभा में आएगा तो हम तो प्रधानमंत्री जी से आग्रह करना चाहते हैं कि आप बिल को ले आइए, और उस बिल में जो लोग विरोधी हैं, विरोध करते हैं, उनके चेहरे मुंह काले हो जाएंगे।
जी बिल्कुल। भाई साहब, आपने कहा कि राम भक्त आज आशा के साथ आए थे कि मंदिर निर्माण की तारीख उन्हें बताई गई, तो क्या उन्हें आज मायूसी हाथ लगी होगी?
नहीं, मायूसी हाथ नहीं लगी होगी, बल्कि प्रसन्न हुए होंगे कि हम यहाँ पर आए हैं, इतने सालों के बाद आए हैं, तो ये पहले बुलाया जाना चाहिए था। और जो उस समय लोग चालीस पचास के रहे होंगे, आज वो साठ पैंसठ के लोग साल के हो गए, उनको नहीं, वो तो बेचारे केवल कहानी बताते रह गए हैं। तो नए सिरे से फिर आंदोलन छेड़ने की ज़रूरत है।
भाई साहब, नरेंद्र मोदी सरकार को जो आज संत समाज ने एक अल्टीमेटम दिया है कि जल्द से जल्द राम मंदिर को लेकर कानून लाया जाए, अगर सरकार यह नहीं करती तो आगे क्या हिंदू समाज आक्रोशित होगा, क्या रणनीति होगी?
अब राजस्थान में आज प्रधानमंत्री जी ने राम जन्मभूमि की चर्चा की है और उन्होंने बताया है कि कांग्रेस ने कैसे उसको सुप्रीम कोर्ट में रोकने का कोशिश की है। तो ये सब कुछ अब प्रधानमंत्री जी ने बोलना शुरू किया, पहली बार बोले हैं।
जी।
हम और उनसे आशा मैं करता हूँ कि उत्तर प्रदेश के दौरे में हमें जहाँ भी रहे तो वो शुरू करें। काशी क्षेत्र के वो माननीय सांसद भी हैं हमारे, तो एक बार हुंकार भरने की ज़रूरत है, वो करेंगे।
तो ये बीजेपी के वरिष्ठ नेता विनय कटियार जी थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि राम भक्तों को एक आशा हुई है, नरेंद्र मोदी सरकार भी इस तरफ ध्यान देगी। धीरज त्रिपाठी, ईटीवी, अयोध्या।